Hello friends, welcome to Literary Love. Channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप कोई भी वीडियो कभी मिस ना करें। साथ ही अब आप हमें फेसबुक पे भी फॉलो कर सकते हैं। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करेंगे एक English poet William Ernest Henley की पोयम Invictus. ये पोयम 1875 में लिखी गई थी और इसे पब्लिश किया गया था 1888 में। पोयम छोटी सी है, 16 लाइन की पोयम है और 4 क्वाट्रेन्स में बांटी गई है। साथ ही हर क्वाट्रेन की जो राइमिंग स्कीम है वो है A B A B. Friends, poem शुरू करने से पहले हम टाइटल पर ध्यान देते हैं, Invictus. ये क्या है? Invictus एक लैटिन वर्ड है जिसका मीनिंग होता है अनकंकर्ड, यानी जिस पर कोई काबू नहीं कर सकता, जिसे कोई जीत नहीं सकता। और इस पोएम में अनकंकर्ड क्या है तो पोएट की सोल। इस पूरी पोएम में पोएट हमें बताते हैं कि कितनी भी मुश्किलें आएँ, वो मुश्किलें उन्हें तोड़ नहीं सकती हैं, उन्हें उदास नहीं कर सकती हैं, क्योंकि उनकी सोल उनके अंडर में है, वो अपनी सोल पर राज करते हैं और इसलिए कभी भी कोई भी परेशानी उनकी सोल को, उनकी आत्मा को तोड़ नहीं सकती। फ्रेंड्स, William Ernest Henley, उन्होंने जब ये पोयम लिखी थी तब वो बहुत ही बुरे समय से गुजर रहे थे अपने जीवन में। उन्हें एक खतरनाक बीमारी हो गई थी जिनके कारण डॉक्टर्स को उनका लेफ्ट लेग काटना पड़ा। इस बात का उनके जीवन पर बहुत ही गहरा असर पड़ा क्योंकि अब वो डिसेबल हो गए थे, लेकिन उन्होंने इस बात को नेगेटिवली नहीं लिया बल्कि पॉजिटिवली देखा कि अरे एक पैर चला गया तो क्या हुआ, एक पैर अभी भी तो है। और यही हिम्मत, इसी ने उन्हें आगे बढ़ाया, पोइट्रीज लिखने पर मजबूर किया और उनकी सबसे फेमस वर्क मानी जाती है ये poem Invictus. Friends, William Ernest Henley, इनका जन्म हुआ था 23 अगस्त 1849 में और इनकी डेथ हुई थी 11 जुलाई 1903 में। ये एक इंग्लिश पोएट, क्रिटिक और एडिटर थे। साथ ही ये रॉबर्ट लुइस स्टीवेंसन, जिन्होंने फेमस नॉवेल लिखी है ट्रेजर आइलैंड, उसके कैरेक्टर लॉन्ग जॉन सिल्वर के लिए इंस्पिरेशन भी थे। इन्हीं को देखकर रॉबर्ट लुइस स्टीवेंसन ने अपने कैरेक्टर लॉन्ग जॉन सिल्वर को डिस्क्राइब किया था। फ्रेंड्स, इनकी फेमस वर्क्स में Invictus, of Dead Actors, the Song of the Sword, ये सभी पोएम शामिल हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, अब पोएम पर आते हैं और इसे लाइन बाय लाइन रीड कर समझने की कोशिश करते हैं। Out of the night that covers me, यानी रात के अंधेरे में, जब वो अंधेरा मुझे भी ढक लेता है, अपने अंदर समेट लेता है। Black as the pit from pole to pole, और ये अंधेरा किसी गहरे गड्ढे की तरह ब्लैक है जो एक छोर से दूसरे छोर तक फैला हुआ है, बिल्कुल काले रंग का है।
I thank whatever gods may be, और मैं जो भी भगवान होते हैं उन्हें थैंक करता हूँ। फॉर माई अनकंकरेबल सोल, मेरी सोल के लिए, मेरी आत्मा के लिए, जिस पर ये अंधेरा काबू नहीं पा सकता, उसे जीत नहीं सकता है। यानी पोएट यहाँ पर एक बहुत ही मिजरेबल और मिस्टीरियस सिचुएशन को देते हैं। ये रात का अंधेरा जो है ये पोएट के लिए डिप्रेशन है। उनका पैर कट गया है और वो डिजेबल हो गए हैं, लेकिन फिर भी ये जो डिप्रेशन है ये इन पर हावी नहीं हो पाता, इन्हें अपने अंदर खींच नहीं पाता, क्योंकि इन पोएट का मानना है कि भगवान ने उनकी सोल ऐसी बनाई है कि उस सोल पर कोई काबू नहीं पा सकता है, कोई उस सोल को अपने अंडर में नहीं ला सकता है। In the fell clutch of circumstance, जब सरकमस्टांसेस ने यानी हालातों ने मुझे बांध दिया और मुझे फंसा लिया किसी डिफरेंट और डिफ़िकल्ट सिचुएशन में। I have not winced nor cried aloud, तो मैंने ना ही कभी सिसकारी भरी और ना ही मैं कभी ज़ोरों से रोया। यानी मैंने अपनी हिम्मत दिखाई, ऐसे हालातों में भी मैं कभी कमज़ोर नहीं पड़ा। Under the bludgeonings of chance, और भले ही चांस ने यानी हालातों ने मेरे साथ बहुत गलत किया, मुझे घायल किया। My head is bloody but unbowed, तो मेरे सिर से भले ही खून बह रहा है, मुझे चोट लगी है, मगर मेरा ये सिर झुका नहीं उन हालातों के सामने, बल्कि उससे लड़ा। यानी यहाँ पर कौन से हालात की बात हो रही है, तो जो पोएट के साथ हादसा हुआ उनके लेग को लेकर, उसी के बारे में पोएट कह रहे हैं कि ये एक हालात ही थी जिसके कारण वो उसमें फंस गए, उनका पैर चला गया, वो डिजेबल हो गए और शायद अब दुनिया उन्हें तरस से देखती होगी, लेकिन वो खुद को इस तरह से नहीं देखते हैं। वो अपना सिर नहीं झुकाएंगे, बल्कि सिर उठा के चलेंगे और अपनी कमज़ोरियों को अपनी ताकत में बदल देंगे। Beyond this place of wrath and tears, और अब पोइट जो हैं वो फ्यूचर में देख रहे हैं, इस दुनिया से परे देख रहे हैं, कहते हैं कि ये जो हमारी ज़िंदगी है दुख और आंसुओं से भरे हुए, उसके आगे looms but the horror of the shade, उसके आगे बसा है हॉरर ऑफ शेड, यानी एक अलग ही तरह का पेन, डर जो हमें अपने पास खींच लेगा। यानी अभी तो हमने कुछ भी नहीं झेला है, इसके आगे तो हमें और भी ज़्यादा दुख झेलने हैं। And yet the menace of the years, और फिर भी इन सालों के बाद, इतनी तकलीफ़ों के बाद भी Finds and shall find me unafraid. जब मैं मिलूँगा तब भी मुझ में कोई डर नहीं होगा, मेरी हिम्मत नहीं टूटी होगी। यानी पोइट यहाँ पर अपनी कंफर्मेशन दे रहे हैं, अपनी श्योरिटी को बता रहे हैं कि कितनी भी प्रॉब्लम्स उनकी लाइफ में क्यों ना आ जाए, वो श्योर हैं कि वो उन प्रॉब्लम्स का सामना करेंगे और कभी टूटेंगे नहीं और ना ही कभी ज़ोरों से रोएंगे और अपने इमोशंस को दुनिया को दिखाएंगे। उन्हें पता है कि वो बहुत स्ट्रांग है, उनकी सोल बहुत स्ट्रांग है और इसीलिए उन्हें उस पेन से, उन मुसीबतों से कोई डर नहीं है। It matters not how strait the gate. Friends, ये लाइन जो है ये क्रिश्चियन बाइबल से रिलेट। बाइबल में एक लाइन है जहाँ जीसस क्राइस्ट कहते हैं, Strait is the gate and narrow is the way which leadeth unto life and few there be that find it. यानी जो हेवन में जाने का गेट है और जो वहाँ का रास्ता है वो बहुत ही तंग है, नैरो है और वो आपको एक नए जीवन में ले जाएगा। कुछ कदम चल के आप एक नए जीवन में जाएंगे। तो पोइट यहाँ उसी बात से रिलेटेड अपने जवाब को दे रहे हैं कि इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि हेवन को जाने वाला ये गेट कितना स्ट्रेट है, कितना तंग है। How charged with punishments the scroll. और जो स्क्रॉल है जिसमें हमारी ज़िंदगी की सभी चीज़ें लिखी हैं, हमारे सिंस लिखे हैं, उसे पढ़कर हमें किस तरह पनिश किया जाएगा इससे भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। यानी मुझे अपनी आफ्टर लाइफ की कोई फ़िक्र नहीं है कि हेवन जाकर जब मैं भगवान के सामने खड़ा होऊंगा तो मेरे साथ क्या होगा। I am the master of my fate. मैं अपनी किस्मत का, अपने तकदीर का मालिक हूँ। I am the captain of my soul. और मैं अपनी सोल का यानी अपनी आत्मा का भी कैप्टन हूँ। मैं ही उसे ऑर्डर कर सकता हूँ और कोई भी उस पर रूल नहीं कर सकता है। यानी अभी तक तो पोइट ये कह रहे थे कि दुख, परेशानियाँ, ये सभी चीज़ें उन्हें डरा नहीं सकती, उनकी हिम्मत को तोड़ नहीं सकती। लेकिन यहाँ पर अब पोइट का कहना है कि ये सभी चीज़ें ही नहीं, भगवान भी उनकी सोल को कंट्रोल नहीं कर सकते हैं। फ्रेंड्स, यहाँ पर ये पोएम ख़त्म होती है। ये एक बहुत ही मोटिवेशनल पोएम है। पोएट ने पूरी पोएम में तो हमें मोटिवेट किया ही है, साथ ही हमें उनकी ज़िंदगी को भी देखना चाहिए। कितने बुरे हालात में थे वो और कितनी अच्छी पोइट्री लिख रहे थे दूसरों को मोटिवेट करने के बारे में। तो हमें भी उनसे कुछ सीखना चाहिए, हमें भी अपने परेशानियों से, अपने डर से लड़ना चाहिए, उनसे हारना नहीं चाहिए, उनके सामने सिर नहीं झुकाने चाहिए। तभी हम पोएट की इस पोएम को सही तरह से समझ सकेंगे। तो फ्रेंड्स, ये थी William Ernest Henley की पोएम Invictus.